नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND COACHING CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आप लोगों में से अधिकांश को पता होगा हम लोग JSSC CGL के सिलेबस के अनुसार रिवीजन कर रहे हैं एमसीक्यू के थ्रू। इस एमसीक्यू में आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन बताया जा रहे हैं, प्लस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को इंक्लूड किया हम लोग कर रहे हैं और वो भी आपको सीक्वेंस वाइज बताया जा रहा है। तो इसमें सबसे पहले हम लोगों ने जो टेस्ट को डिस्कस किया है वो है Jharkhand GS. Jharkhand GS में हम लोग बारह टेस्ट को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें से सोलह सौ पचासी प्रश्न आपको देखना है। अब यहाँ हम लोग आठ टेस्ट कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें jharkhand history कंप्लीट हो चुका है, JHARKHAND ज्योग्राफी भी कंप्लीट हो चुका है, JHARKHAND कल्चर ये हम लोगों का लास्ट पोर्शन है और इसी को अभी हम लोग देख रहे हैं। आठ टेस्ट कंप्लीट होने के बाद आज हम लोग यहाँ पे नवा टेस्ट देखने वाले हैं और नवा टेस्ट का जो सिलेबस है ये चीज़ आपको पिछले वीडियो में बताया गया था। तो उम्मीद करते हैं अगर आप पिछले वीडियो देखे होंगे तो उसमें आपको सिलेबस बताया गया होगा तो आप उसे जरूर पढ़े होंगे और आज के जो भी प्रश्न है उसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। और जो पिछला वीडियो नहीं देखे उसके लिए एक बार हम थोड़ा सा बता देते हैं, बहुत लंबा यहाँ पे टॉपिक नहीं है, आज दो ही टॉपिक को यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। एक है आपका JHARKHAND के प्रमुख शिक्षण शिक्षण संस्थान और दूसरा है आपका JHARKHAND में दर्शनीय स्थल। तो ये दो टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न को आज हम लोग यहाँ पे देखेंगे और ये जो प्रश्न है वो गाइड बुक से है और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सवाल को या एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे वो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा, उसमें लगभग एक सौ पैंतीस प्रश्न को आपको बताया जाएगा। तो इसमें आज हम लोग छोटे से वीडियो में, छोटे से तो नहीं होगा, लगभग एक घंटा का वीडियो होगा, उसमें लगभग एक सौ साठ प्रश्न को, लगभग नहीं कंप्लीटली एक सौ साठ क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर जहाँ एक्सप्लेनेशन का जरूरी होगा वहाँ पे हम थोड़ा बहुत उससे संबंधित तथ्यों को भी बताने का प्रयास करेंगे। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं सबसे पहला प्रश्न जो है वो कौन सा है। तो सबसे पहला यहाँ पे आपको लगभग साठ सत्तर प्रश्न जो है वो दर्शनीय स्थल से देखने को मिलेगा और उसके बाद हम लोग इसको शिक्षण संस्थान से जो है वो संबंधित प्रश्नों को देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला प्रश्न है बैजनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? हम सभी जानते हैं बैजनाथ मंदिर जो है वो देवघर में स्थित है, लेकिन चार ऑप्शन जो है उसको देख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। दुमका, देवघर, गोड्डा, इनमें से कोई नहीं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका देवघर। देवघर स्थित शिव मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? यहाँ चार ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, फनी मुकुट राय, चित्रसेन, दुर्जन साल और पूरनमल। तो आपको यहाँ पे बताना है कि देवघर में जो शिव मंदिर है उसका निर्माण किनके द्वारा करवाया गया है। तो ये जो है पूरनमल नाम के एक शासक थे, उनके द्वारा करवाया गया था। देवघर में कब मेला लगता है? आषाढ़ में, सावन में, कार्तिक में और आश्विन में। तो हम जानते हैं सभी कि सावन में सबसे बड़ा मेला यहाँ पे लगता है और सबसे ज्यादा तीर्थयात्री यहाँ सावन के दौरान ही आते हैं। JHARKHAND के किस शहर में सबसे अधिक तीर्थयात्री आते हैं? तो आपको पता है कि जैसे सावन में जो देवघर में वहाँ पे मेला लगता है उसमें सबसे ज्यादा तीर्थयात्री यहाँ लगभग केवल राज्य के नहीं, राज्य से बाहर देश के विभिन्न स्थलों से यहाँ पे लोग आते हैं और यहाँ पे मेला लगता है। JHARKHAND के किस शहर में सबसे अधिक तीर्थयात्री आते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका देवघर। बाकी जो ऑप्शन है वो सही नहीं होगा। देवघर का बाबा बैजनाथ मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो देखिए मंदिर निर्माण के तीन शैली हैं, नागर शैली, बेसर शैली और द्रविड़ शैली। उसमें से कौन सा शैली है वो आपको पूछा जा रहा है। मथुरा शैली, बेसर शैली, द्रविड़ शैली और नागर शैली। तो हम सभी जानते हैं उत्तर भारत में जो मंदिर का निर्माण किया गया है वो नागर शैली में किया गया है और इसलिए इसका उत्तर भी नागर शैली ही होगा। बाकी तीनों ऑप्शन इसके गलत है। रजरप्पा जो कि रामगढ़ में है, किस देवी की मंदिर है? सरस्वती, पार्वती, लक्ष्मी और छिन्नमस्तिका। तो इसे कौन नहीं जानता, जब बहुत फेमस है, जो कि दामोदर और भैरवी नदी के संगम पर स्थित है रजरप्पा, और ये जो है माँ छिन्नमस्तिका मंदिर, माँ छिन्नमस्तिका का मंदिर है। छिन्नमस्तिका मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? अभी आपको बताया गया दामोदर और भैरवी। देखते हैं किस ऑप्शन में है। पहला ऑप्शन है दामोदर, दूसरा ऑप्शन है दामोदर और भैरवी, तीसरा ऑप्शन है स्वर्णरेखा और चौथा ऑप्शन है दामोदर और बराकर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दामोदर और भैरवी, जिसे हम लोग भेड़ा नदी के नाम से भी लोकली जाना जाता है। देश के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक मां छिन्नमस्तिका का मंदिर किस जिला में है? तो ब्रैकेट में अभी आपको देखने को मिला था रजरप्पा और ब्रैकेट में लिखा हुआ था रामगढ़, तो वहां पे आपको पता चल गया होगा कि ये जो है वो रामगढ़ जिला में आता है। बासुकीनाथ धर्म स्थान किस जिले का महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है? तो बताना है बासुकीनाथ जो है वो कहाँ पे है? दुमका में, देवघर में, गिरिडीह में और साहेबगंज में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका दुमका। बासुकीनाथ धर्म स्थल जो है वो दुमका में है। मां भद्रकाली मंदिर कहाँ अवस्थित है? इटखोरी चतरा, पदमा जो कि हजारीबाग में है, बुंडू जो कि रांची में है, सतगावा जो कि कोडरमा में है। तो इसका सही आंसर होगा इटखोरी। इटखोरी का भद्रकाली मंदिर जो है बहुत फेमस है और ये लगभग पाल काल में ही बनाया गया था, जो कि अगले सवाल में आपको देखने को मिलेगा। भद्रकाली मंदिर का निर्माण संभवतः हुआ था मौर्य काल में, गुप्त काल में, पाल काल में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाल काल। मतलब भद्रकाली जो कि चतरा इटखोरी में है, उसका निर्माण पाल वंश या पाल काल में कभी ना कभी हुआ था। कोठेश्वर नाथ स्तूप कहाँ पे है? पदमा में, बरही में, इटखोरी में और इचाक में। तो आपको बताना है कोठेश्वर नाथ जो है वो कहाँ पे है। तो चतरा में इटखोरी जो है, जहाँ पे माँ भद्रकाली मंदिर है, वहीं इटखोरी जगह है जहाँ पे कोठेश्वर नाथ स्तूप भी आपको देखने को मिलेगा। माँ भद्रकाली मंदिर के परिसर में स्थित सहस्त्रलिंगी शिवलिंगी में कितने छोटे छोटे शिवलिंग है उकेरे गए हैं। मतलब छोटा छोटा भद्रकाली जो मंदिर चतरा में है उसमें छोटे छोटे शिवलिंग है, उन शिवलिंगों की संख्या को आपको बताना है। तो ये जो शिवलिंग है एक सौ में है, हजार में है, एक हजार आठ में है या बारह सौ की संख्या में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक हजार आठ। कलेश्वरी मंदिर किस जिला में स्थित है? चतरा, पलामू, गिरिडीह, हजारीबाग। तो हम जानते हैं कलेश्वरी कलुआ पहाड़ में है और ये जो है आपका चतरा में पड़ता है। निम्नलिखित में कौन सा मंदिर को कोलुआ पहाड़ या कलुआ पहाड़ या कलेश्वरी पर्वत के नाम से जानते हैं? देवड़ी मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, युगल मंदिर, कलेश्वरी मंदिर। तो कौलेश्वरी मंदिर को कोलुआ पहाड़ी या कलेश्वरी पर्वत पर स्थित मंदिर है और ये जो है वो चतरा में है। ये चीज आपको याद रखना है। निम्नलिखित में कौन तीन धर्म हिंदू, बौद्ध और जैन का संगम माना जाता है। यहाँ तक कि सिख चौथा धर्म को भी यहाँ पे माना जाता है कि ये चार धर्मों का संगम है, लेकिन यहाँ तीन ही दिया है। लेकिन इतिहास में जब हम लोग mind map के थ्रू रिवीजन करवा रहे थे तो वहां आपको बताया गया था ये चार धर्मों का संगम स्थल है, यानी कि सिख भी इससे अपने आप को जोड़ते हैं। तो वो जगह कौन सा है? पारसनाथ, कलेश्वरी पर्वत, सरवत पर्वत और पोराहाट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कलेश्वरी पर्वत, जो कि चतरा में आपको देखने को मिलेगा। कलुआ पहाड़ी के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। जैन विद्वान निम्न में से किस दसवें तीर्थंकर शीतलनाथ जी की तपोभूमि महापुराण के रचनाकार जिनसेन का साधना स्थल मानते हैं? यानी कि ये जो जगह है वो जैन धर्म से जुड़ा हुआ है। तो कलेश्वरी पहाड़ है, पोराहाट पहाड़ है, सरवत पहाड़ है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर कलेश्वरी जो चतरा में है वही इसका सही आंसर है। महामाया मंदिर कहाँ स्थित है? इटखोरी में, बोड़िया में, मंझगांव गुमला में, हापामुनि गुमला में। तो हम जानते हैं महामाया मंदिर जिसको राजा गंजघट राय बाईसवें जो राजा थे वो इसका निर्माण करवाए थे, जो कि हापामुनि में पड़ता है। ये आपका लोहरदगा से सटा हुआ है, अगर कहीं कभी आप गए होंगे तो आपको पता होगा। महामाया मंदिर का निर्माण किस नागवंशी राजा ने करवाया था? तो अभी आपको बताया गया बाईसवां राजा जो गंजघट राय थे उनके द्वारा इस महामाया मंदिर का निर्माण करवाया गया था, जिसको कहा जाता है कोल विद्रोह के दौरान इसको नष्ट कर दिया गया था, बाद में फिर से इसका निर्माण करवाया गया। तो ये जो है सही आंसर इसका गंजघट राय हो जाएगा। बाराकोपा पहाड़ी पर स्थित मां योगिनी का मंदिर किस जिला में है? तो आपको बताना है ये बाराकोपा पहाड़ी कहाँ है और उसमें मां योगिनी का जो मंदिर बना हुआ है वो किस जिला में पड़ता है। तो चलिए चार ऑप्शन देखते हैं, रांची, दुमका, साहेबगंज और गोड्डा। तो इसका बाराकोपा का मंदिर आप पहाड़ी जो देखिएगा जहां पे मां योगिनी का मंदिर है वो गोड्डा जिला में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है, श्री बंसीधर मंदिर कहाँ स्थित है? नगर उटारी गढ़वा, नगर लातेहार, बरवाडी लातेहार, शाहपुर, पलामू। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका नगर उटारी गढ़वा, यानी नगर उटारी गढ़वा में श्री बंसीधर मंदिर देखने को मिलता है। बेनी सागर का शिव मंदिर किस जिला में स्थित है? देखिए बेनी सागर को एएसआई के द्वारा अपने अधीन ले लिया गया है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, इसीलिए काफी फेमस है और इसका सवाल आने का चांस जो है वो बनता है। ये पूर्वी सिंहभूम में है, पश्चिमी सिंहभूम में है, रांची से है, रांची में है या जामताड़ा में है। तो ये जो है पश्चिमी सिंहभूम और उड़ीसा के एकदम बॉर्डर में आपको देखने को मिलेगा। बेनी सागर काफी फेमस जगह है और ये अभी हाल फिलहाल में न्यूज में भी रहा था, तो इस चीज को आप याद रखिएगा। रांची स्थित जगन्नाथपुर मंदिर का निर्माण कब करवाया गया? तो हम जानते हैं एनी शाह के द्वारा, जो कि नागवंशी राजा थे, वो जगन्नाथपुर मंदिर का निर्माण करवाते हैं सोलह सौ इक्यानवे में, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 1691। जगन्नाथपुर मंदिर का निर्माण किस नागवंशी राजा के द्वारा की गई थी? एनी शाह, दुर्जन शाह, राम शाह, रघुनाथ शाह। तो अभी आपको बताया गया एनी शाह के द्वारा इसको करवाया गया था। जगन्नाथ मंदिर की ऊंचाई कितनी है? बयासी फीट, छियानवे फीट, सौ फीट, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा सौ फीट। लगभग सौ फीट आपको जगन्नाथ मंदिर का ऊंचाई देखने को मिल जाता है। टांगीनाथ मंदिर कहाँ अवस्थित है? बेनी सागर जो कि पश्चिमी सिंहभूम में है, मंझगांव जो कि गुमला में है, नगर जो कि चंदवा में है, नेतरहाट जो कि लातेहार में पड़ता है। तो इस तरह से इसका सही आंसर हो जाएगा मंझगांव जो कि गुमला में है। निम्नलिखित में कहाँ सोलह भुजी देवी की मूर्ति है? देवड़ी, जो कि रांची में पड़ता है, नगर जो कि चंदवा में पड़ता है, रजरप्पा जो कि रामगढ़ में पड़ता है, तपोवन जो कि देवघर में पड़ता है। तो हम सभी जानते हैं सोलह भुजी जो देवी है वो देवड़ी जो कि रांची जिला में पड़ता है वहां पे स्थित है। हल्दी घाटी का मंदिर कहाँ अवस्थित है? बोड़िया, रांची, जलडेगा, सिमडेगा, बासुकीनाथ, दुमका और कोरामे गुमला। कोरामे का जो पहाड़ी है उसको हल्दी घाटी के पहाड़ी के नाम से भी हम लोग जानते हैं। हम लोग जानते हैं रक्षेलों के साथ इनका और नागवंशी राजाओं के साथ इनका युद्ध हुआ था। भीमकर्ण जो है वो वासुदेव का मूर्ति प्राप्त किए थे रक्सेलों से, ये इतिहास में आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा। तो इस तरह से हल्दी घाटी मंदिर जो है वो कहाँ स्थित है आपको याद रखना है कोरामे जो कि गुमला जिला में पड़ता है। अगला प्रश्न देखते हैं, वासुदेव राय का मंदिर कहाँ अवस्थित है? कडारा, कोरामे, देवघर और बोड़िया। तो देखिए आपको अभी तुरंत बताया गया कि कोरामे में आपका हल्दी घाटी मंदिर है और यहाँ पे वासुदेव का मूर्ति जो है वो प्राप्त किया गया था नागवंशी राजा भीमकर्ण के द्वारा, और इसीलिए वासुदेव राय का मंदिर जो है वो भी आपका कोरामे में ही स्थित है और इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन बी कोरामे होगा। सूर्य मंदिर कहाँ अवस्थित है? चक्रधरपुर, पश्चिमी सिंहभूम, ईचागढ़, सरायकेला खरसावां, बुंडू, रांची, चकुलिया, पूर्वी सिंहभूम। तो उम्मीद करते हैं आप लोग में से अधिकांश लोग जो हैं वो बुंडू के सूर्य मंदिर गए होंगे और इसका आंसर आपको बहुत अच्छे तरीके से आता होगा। उग्र तारा मंदिर कहाँ स्थित है? इचाक, हजारीबाग में, नगर चंदवा में, रा, राजधनवार गिरिडीह में और नाला जम जामताड़ा में। तो उग्र तारा मंदिर के बारे में आपको बताना है कि ये कहाँ है। तो नगर जो कि चंदवा में पड़ता है वहां पे आपको उग्र तारा मंदिर देखने को मिलेगा। 108 मंदिरों वाला गांव कहाँ है? देवघर, गोड्डा, मलूटी, इनमें से कोई नहीं। तो हम सभी जानते हैं मलूटी जो कि गांव मंदिरों का गांव कहलाता है वो जो है आपका दुमका में पड़ता है और ये सबसे फेमस है और ये ना केवल राजकीय स्तर पर बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर ये फेमस है। कई बार यहाँ पे इनको राष्ट्रीय स्तर पर प्रदर्शन प्रदर्शन में इसको दिखाया भी गया है। तो इस तरह से इसका सही आंसर हो जाएगा सी। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 33। 33 में बोलता है नौलखा मंदिर, राम लक्ष्मण मंदिर एवं तपोवन मंदिर कहाँ अवस्थित है? दुमका, गिरिडीह, पलामू और देवघर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा देवघर। JHARKHAND धाम कहाँ अवस्थित है? गिरिडीह, बोकारो, चतरा और कोडरमा। तो आपको बताना है JHARKHAND धाम जो है वो कहाँ पे स्थित है। तो हम लोग JHARKHAND धाम जो है वो गिरिडीह को मानते हैं। मदन मोहन मंदिर कहाँ स्थित है? पोटका, पूर्वी सिंहभूम, गढ़वा, बोड़िया और दुमका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मदन मोहन नागवंशी राजाओं के द्वारा के शासनकाल में ये बनाया गया था और बोड़िया जो कि रांची जिला में पड़ता है मदन मोहन मंदिर यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है जगन्नाथ पहाड़ी, देवड़ी, सूर्य और सती मंदिर किस जिला में है? तो जगन्नाथ देखिए यहाँ पे देखिएगा तो जगन्नाथ मंदिर जो है वो JHARKHAND में हो सकता है, कई जगह में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जो आपका रथ मेला लगता है JHARKHAND में सबसे बड़ा रथ मेला जो लगता है जगन्नाथपुर का, जो कि पिछले वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे, वो रांची जिला में पड़ता है। और इस तरह से देवड़ी अभी आपको बताया गया वो भी रांची मिला है और सूर्य मंदिर भी आपका बुंडू रांची में पड़ता है। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये जब तीन वो है तो सती मंदिर जो है वो भी रांची में ही होगा और इस तरह से इसका सही आंसर डी होना चाहिए, अर्थात रांची।
JHARKHAND में स्थित आंजन को महावीर हनुमान का जन्म स्थल माना जाता है, यह किस जिले में? तो आपको अंजन धाम के बारे में बताना है कि अंजन धाम जो है वो महावीर का जन्मभूमि माना जाता है, महावीर हनुमान का जन्मभूमि माना जाता है। वो किस जिला में पड़ता है? JHARKHAND के सिमडेगा में पड़ता है, रांची में पड़ता है, गुमला में पड़ता है, दुमका में पड़ता है। तो ये जो है आपका गुमला जिला में पड़ता है। उम्मीद करते हैं आप लोगों में से कई लोग यहाँ पे गए भी होंगे। सोमेश्वर नाथ मंदिर तथा पांडेश्वर नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? बदुली, चतरा, सरियाहाट, दुमका, नामकुम, रांची और घाटशिला पूर्वी सिंहभूम। तो आपको बताना है सोमेश्वर नाथ मंदिर तथा पांडेश्वर नाथ मंदिर ये जो है वो कहाँ स्थित है? तो ये जो है दुमका के सरेया हाट में स्थित है। भुवनेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है? जमशेदपुर, रांची, पलामू और धनबाद। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में आपको बताना है कि भुवनेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है। इसका सही आंसर है जमशेदपुर। तो जमशेदपुर में भुवनेश्वरी मंदिर है, ये चीज आपको याद रखना है। मलूटी मंदिर कहाँ है? अभी आपको बताया गया कि मलूटी जो कि 108 मंदिरों का गांव है वो राष्ट्रीय स्तर पे फेमस है और ये उसके ब्रैकेट में भी लिखा हुआ था। उम्मीद करते हैं आपको याद होगा। चलिए इसका आंसर बताइए। पाकुड़, जामताड़ा, दुमका और गोड्डा। तो हम लोग जानते हैं कि ये जो है आपका दुमका में है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41, JHARKHAND के किस मंदिर में हिमाचल के ज्वालाजी मंदिर से लाकर अखंड ज्योति स्थापित करने की मान्यता है? इस तरह से यहाँ पे आपका इसका चार ऑप्शन देखते हैं कि कहाँ पे आपका हिमाचल के ज्वालामुखी ज्वालाजी मंदिर से लाकर अखंड ज्योति को यहाँ पे जलाने का परंपरा कहाँ से रहा है, वो चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। चार ऑप्शन, पहला है शक्ति मंदिर जो कि धनबाद में है, दूसरा भुवनेश्वरी मंदिर जो कि जमशेदपुर में है, तीसरा छिन्नमस्तिका मंदिर जो कि रामगढ़ में है और चौथा भद्रकाली मंदिर जो कि चतरा में है। इसका सही आंसर है शक्ति मंदिर जो कि धनबाद में स्थित है। धनबाद जिला स्थित लिल्लोरी स्थान मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? तो आपको बताना है लिल्लोरी स्थान में जो मंदिर है वो किस देवी या देवता को समर्पित है? विष्णु देव को है, शिव देव को है या शनि देव को है या काली देवी को है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा काली देवी। अब हम देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा मंदिर भूमि और धरती के जनजातीय देवता को समर्पित है? तो यहाँ पे बताना है कौन सा ऐसा मंदिर है जो भूमि और धरती यानी कि भूमि धरती एक ही चीज है, तो जनजातीय देवता को समर्पित है। झिंझी पहाड़ी मंदिर, भद्रकाली मंदिर, बैजनाथ मंदिर, भूफोर मंदिर। तो ये भूफोर मंदिर जो है वो भूमि या धरती से संबंधित मंदिर है और ये जो है जनजातीय देवता को समर्पित है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 44, पारसनाथ किस धर्म से संबंधित है? तो हम सभी जानते हैं जैन धर्म से ये संबंधित है। सम्मेद शिखर कहाँ अवस्थित है? तो पारसनाथ में अवस्थित है। पारसनाथ को जैन धर्मावलंबी किस नाम से पुकारते हैं? तो सम्मेद शिखर के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। जैन धर्म के 24 में से 20 विचारकों ने मोक्ष की प्राप्ति पारसनाथ में की, अंत में किसने प्राप्त किया? तो देखिए यहाँ पे अंत में जो यहाँ पे यहाँ पे देखिए पारसनाथ में जो मोक्ष की प्राप्ति यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे ऑप्शन अगर देखिएगा तो महावीर है, पार्श्वनाथ है, फिर है ऋषभ देव और आदिनाथ यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे पार्श्वनाथ जो है वो अंत में यहाँ पे मोक्ष की प्राप्ति करने वाले थे, ऐसा यहाँ पे आंसर देता है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर यहाँ पे देखते हैं। मधुबन किस धर्मावलंबियों के लिए प्रसिद्ध पवित्र स्थल है? तो मधुबन जो है गिरिडीह में पारसनाथ के नजदीक ही है, मतलब नीचे है, पहाड़ी के नीचे ही है वो जगह है। उसमें आपको mind map में पूरा डिटेल के साथ बताया गया था। उम्मीद करते हैं mind map वाला जो सीरीज होगा आप जरूर देखेंगे, क्योंकि पूरा इतिहास को केवल और केवल ग्यारह पेज, लगभग ग्यारह पेज में ही हम लोग उसको खत्म कर दिए हैं और उनमें से ही ज्यादा प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। तो हिंदू है, बौद्ध है, जैन है और ईसाई है। तो हम सभी जानते हैं मधुबन जो है वो गिरिडीह में है और ये जैन धर्म, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी आपको देखने को मिला था। गिरिडीह जिले के किस स्थल पर श्वेतांबरी जैन का तीर्थ स्थल है? मधुबन, राज, राजधनवार, मिर, मिर्जागंज और इसरी। तो मधुबन इसका सही आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 50 में देखते हैं क्या पूछा गया है। दिगंबर जैन मंदिर कहाँ स्थित है? पारसनाथ, मधुबन, सम्मेद शिखर, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे सभी जगह मिलेगा, पारसनाथ में भी सम्मेद शिखर है, मधुबन भी उसी से मिलता जुलता है, इसलिए सभी इसका आंसर हो जाएगा। जैनियों के प्रमुख तीर्थ स्थल पारसनाथ किस जिले में स्थित है? इसको कौन नहीं जानता। गिरिडीह जो है वो पारसनाथ स्थल वहां पे या पारसनाथ का पहाड़ी जो है वो वहां पे मौजूद है। पलामू किला किस जिले में स्थित है? पलामू किला जो है वो आपको किस जिले में स्थित है ये चीज आपको क्या करना है, बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है पलामू, लातेहार, गढ़वा और चतरा। तो चलिए बताइए कि इसमें चार ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन आपका सही है। इसका सही आंसर है यहाँ पे लातेहार। देखिए नाम में पलामू किला भले हो लेकिन ये पलामू में नहीं पड़ता है, ये लातेहार में पड़ता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं 4 अप्रैल 2001 को पलामू से अलग होके लातेहार जिला बना और ये जो किला है वो लातेहार में चला गया और इसीलिए पहले से इसको पलामू किला के नाम से जानते हैं, अभी भी हम लोग पलामू किला के नाम से जानते हैं, लेकिन ये वर्तमान में लातेहार जिला में चला गया है और इसीलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लातेहार। पलामू किला किस नदी के तट पर स्थित है? दामोदर, सुनाम, शंख और औरंगा। तो औरंगा नदी, अगर आप पलामू किला देखेंगे तो उसके किनारे किनारे औरंगा नदी जो है वो गुजरती है। तो इस तरह से इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा औरंगा नदी। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 54, पलामू किला में दो किले हैं जिन्हें पुराना किला और नए किले के नाम से जाना जाता है। आपको पता होगा नया किला जो है पहाड़ी के ऊपर है और पुराना किला जो है वो नीचे में है। नए किला का निर्माण किस चेरो राजा के द्वारा किया गया था? तो पुराने किले का निर्माण तो प्रताप राय के द्वारा किया गया था। आपको बताना है कि नया किला जो है वो किसके द्वारा बनाया गया था। तो नया किला जो बनाया गया था वो मेदिनी राय के द्वारा बनाया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। पलामू के नए किले का सर्वाधिक आकर्षण नागपुरी दरवाजा, इस दरवाजे की ऊंचाई लगभग 40 फीट है और चौड़ाई 15 फीट है। यह दरवाजा कहां से लाया गया था? पालकोट से, दोईसा से जो कि नवरत्नगढ़ है, रामगढ़ से और सुत्यामे से। तो इसको लाया गया था नवरत्नगढ़ से, युद्ध में इसको जीत के लाया गया था और उसके बाद उसको नए किले में स्थापित करवाया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दोईसा, जो कि नवरत्नगढ़ को हम लोग जानते हैं। पलामू किला का संबंध किस राजवंश से है? नागवंश से, सिंहवंश से, चेरवंश से और इनमें से कोई नहीं। तो मेदिनी राय जो थे वो चेरवंश से संबंधित थे, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। पलामू किला में स्थित मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? दाऊद खां, खवास खां, शहबाज खां, इनमें से कोई नहीं। तो दाऊद खां जो है यहाँ पे जब पलामू में आक्रमण करते हैं और यहाँ कब्जा कर लेते हैं तो यहाँ पे आप अगर पुराना किला गए होंगे तो पुराने किले के अंदर आप देखिएगा वहाँ एक मस्जिद छोटा सा बनाया गया है, ये दाऊद खां के द्वारा ही बनाया गया है। दोईसागढ़ किस जिले में स्थित है? रांची, गुमला, लोहरदगा और हजारीबाग। तो दोईसागढ़ आपको बताना है जो कि नवरत्नगढ़ के नाम से हम जानते हैं, वो सीसई में आपको देखने को मिलेगा और सीसई जो है वो गुमला में पड़ता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुमला, ऑप्शन बी। रा, नागवंशी राजा ने सर्वप्रथम नवरत्न नाम का पांच मंजिला भवन का निर्माण कहाँ करवाया था? पालकोट, रातू, दोईसा और नागफेनी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोईसा या डोईसा। विश्रामपुर किला किस जिले में है? पलामू में, गढ़वा में, हजारी लातेहार में और हजारीबाग में। तो आपको बताना है विश्रामपुर किला जो है वो आपका कहाँ पे है, तो इसका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन ए पलामू। शाहपुर चांदनी किला कहाँ पे स्थित है? मेदिनीनगर, झरिया, कतरास और रामगढ़। तो शाहपुर जो है वो आपका मेदिनीनगर में ही पड़ेगा जो कि पलामू में है। रोहिलो का किला कहाँ स्थित है? पालकोट जो कि गुमला में पड़ता है, जपला जो कि पलामू में, सरियाहाट जो कि दुमका में और पद्मा जो कि हजारीबाग में पड़ता है। तो आपको इसका सही आंसर पता होगा जापला जो कि पलामू में पड़ता है और जापला सीमेंट फैक्ट्री के नाम के लिए भी फेमस है। रोहिलो का किला का निर्माण किसने करवाया गया था? तो रोहिलो का किला जो कि जापला पलामू में है, उस किला का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था ये पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए ही है, मुजफ्फर खां के द्वारा करवाया गया था रोहिलो किला का निर्माण। अब हम लोग देखते हैं 64 क्वेश्चन नंबर 64 में कौन सा प्रश्न है। नारायणपुर का किला जिसका निर्माण सोलहवीं शताब्दी में चेरवंशी शासक भाग के लेखापाल जाजदास ने कराया था, किस जिले में स्थित है? तो आपको बताना है नारायणपुर का किला जो है वो जो है वो कहाँ पे है, तो ये जो है आपका लातेहार में पड़ता है। बादाम का किला किस जिले में स्थित है? धनबाद, हजारीबाग, चतरा और रामगढ़। तो ये जो है आपका हजारीबाग में पड़ता है। बादाम के किले का निर्माण किसने करवाया था? बागदेव, तेज सिंह, कामाख्या नारायण और हेमंत सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हेमंत सिंह। चैनपुर का किला किसने किस जिले में स्थित है? धनबाद, चतरा, पलामू और हजारीबाग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका पलामू में। कुंदा का किला किस जिले में स्थित है? चतरा, गोड्डा, साहिबगंज और देवघर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका चतरा। कुंदा के किले की मीनारें किस शैली में निर्मित है? नागर शैली, मुगल शैली, मौर्य शैली, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ कुंदा शैली जो है वो जो मीनार बना हुआ है वो मुगलों, मुगल की शैली के द्वारा, मुगल शैली से प्रभावित है और इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तिलमी का किला किस जिले में स्थित है? पूर्वी सिंहभूम, जामताड़ा, पश्चिमी सिंहभूम और रांची। तो तिलमी का किला जो है वो रांची जिला में पड़ता है। पालकोट एवं नागफेनी का राजमहल किस जिले में है? तो पालकोट तो बहुत फेमस जगह है और नागफेनी भी बहुत फेमस जगह है, वैसे सबको इसको जानते होंगे। तो ये जो है आपका गुमला में पड़ता है। रामगढ़ किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? चित्रजीत राय, शबल राय, भानु सिंह और तेज सिंह। तो इसका जो सही आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा वो आपका शहबल राय या सबल राय जो है वो आपका करवाया गया था, शबल राय यहाँ पे दिया गया है। तो ये जो है रामगढ़ किले का निर्माण करवाता है। अगला प्रश्न है, किसानगढ़, जैत, जैत, जैतनगढ़ और पोराहाट का किला किस जिला में स्थित है? आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, पूर्वी सिंहभूम, रांची, पश्चिमी सिंहभूम और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी सिंहभूम। जैतनगढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? जगन्नाथ सिंह, अर्जुन सिंह, तेज सिंह, रामचंद्र सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अर्जुन सिंह। पोराहाट किले का निर्माण किसने करवाया था? बागदेव, हेमंत सिंह, जगन्नाथ सिंह, अर्जुन सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जगन्नाथ सिंह। उसके बाद देखते हैं पद्मा का किला किस जिले में स्थित है? रांची, हजारीबाग, कोडरमा और चतरा। तो पद्मा तो फेमस जगह है, ये हजारीबाग में है। रंका का महल किस जिले में स्थित है? गढ़वा, पलामू, लातेहार, कोडरमा। तो रंका जो है वो गढ़वा में है। तो इस तरह से रातू किला का निर्माण का संबंध है नागवंशी राजा, रामगढ़ राजा और चेरो राजा, इनमें से कोई नहीं। तो रातू किला का निर्माण जो है नागवंशी राजा के द्वारा करवाया गया है। बरसों पानी गुफा कहाँ पे है? बड़का गांव हजारीबाग में, मंझगांव गुमला में, कंचनगढ़ पाकुड़ में, इटखोरी चतरा में। तो बरसों पानी जो है वो बड़का गांव हजारीबाग में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 80 देखते हैं, नेतरहाट जहां सूर्योदय और सूर्यास्त का दृश्य बड़ा ही मनो मनमोहक होता है, किस जिले में स्थित है? तो आपको पूछा गया है नेतरहाट कहाँ पड़ता है? पलामू में, गढ़वा में, कोडरमा में, लातेहार में। तो ये लातेहार जिला में पड़ता है, जहां पे पलामू किला भी पड़ता है। ये चीज हम लोग देखे थे। निम्नलिखित में किस स्थान के पास मंगोलिया पॉइंट स्थित है? तो यहाँ पे सूर्यास्त जो होता है उसको हम लोग मंगोलिया पॉइंट के नाम से जानते हैं। देव नेतरहाट का ही वो जगह है, उम्मीद करते हैं सबको ये पता होगा। तो Netarhat option C. Tagore hill कहाँ स्थित है? रांची का सबसे फेमस हिल जो है वो टैगोर हिल है और इसको कौन नहीं जानता है, मोराबादी के मैदान के समीप है। निम्नलिखित में किसका निर्माण 1815 में एडवर्ड सत्रह की स्मृति में करवाया गया था? भगवा कुआं, पलामू किला, रोहिलो किला और तिलियागढ़ी का किला। तो इसका सही आंसर है भगवा कुआं। निम्नलिखित में किस मंदिर को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया है? हराडी मंदिर बुंडू, सूर्य मंदिर बुंडू, शक्ति मंदिर धनबाद, भूफोर मंदिर धनबाद। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसको राष्ट्रीय धरोहर के रूप में घोषित किया गया है। तो हराडी मंदिर जो बुंडू में स्थित है उसको राष्ट्रीय धरोहर के रूप में यहाँ पे घोषित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड में शिक्षा के विकास में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है? अर्थात ये शिक्षा से संबंधित है। तो अभी हम लोग चौरासी प्रश्न जो है वो देखें झारखंड के तीर्थ तीर्थ स्थान से। अब बाकी जो प्रश्न है लगभग 160 यहाँ पे प्रश्न है वो सभी के सभी जो होंगे वो यहाँ के शिक्षण संस्थान से होंगे। तो उम्मीद करते हैं जब वीडियो को आप इतना देर तक देख रहे हैं तो शिक्षण संस्थान के भी जो संबंधित एमसीक्यू हैं उसको भी आप अंत तक देखिएगा और हो सकता है इससे आपको जरूर कुछ ना कुछ फायदा हो रहा होगा। तो देखते हैं अगला प्रश्न जो है इसका जवाब क्या है। तो इसका जवाब हो जाएगा, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, ईसाई मिशनरियों का, जैनियों का, सिखों का और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सबसे महत्वपूर्ण ईसाइयों का यहाँ पे रोल था। पहले जीएल मिशन आता है, फिर जीएल मिशन ही यहाँ पे एसपीजी मिशन में यहाँ पे वो टूट जाता है। उसके बाद यहाँ पे डबलिन मिशन आते हैं। तो ज़्यादातर जो है वो ईसाई मिशनरियों के द्वारा ही यहाँ शैक्षणिक संस्थान को बढ़ावा दिया जा रहा था और शिक्षा को बढ़ावा दिया जा रहा था। इसीलिए ऑप्शन ए जो हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। शिक्षा की दिशा में डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन ने किस वर्ष हजारीबाग में संत कोलंबा महाविद्यालय की स्थापना की थी, ऐसा यहाँ पे पूछा गया। चलिए चार ऑप्शन देखते हैं। हम लोग जानते हैं सबसे पहले जीएल मिशन आता है, फिर एसपीजी मिशन आता है, फिर आपका डबलिन मिशन आता है। डबलिन मिशन ही संत कोलंबा विश्वविद्यालय का निर्माण करवाएगा। तो यहाँ पे पूछा गया है संत कोलंबा जो स्कूल है उसका निर्माण जो है वो सॉरी स्कूल नहीं था, महाविद्यालय था, उसका स्थापना डबलिन यूनिवर्सिटी या मिशन के द्वारा कब करवाया गया था। चार ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, सत्रह सौ पचहत्तर, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ बारह और उन्नीस सौ चार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ निन्यानवे। चलिए, तो अगर थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा कि डबलिन जो यूनिवर्सिटी मिशन जो है वो झारखंड में कब आता है या इसका स्थापना कब होता है, तो 1892 है। अगर आप थोड़ा बहुत पढ़े होंगे, हजारीबाग में ये आता है। और उसके बाद ये जो है इसके अगर प्रमुख के रूप में हम देखें तो एसपीजी के जो अधिकारी थे रेवरेंट जीसी व्हिटली जो है उन्हीं के आह्वान पे ये लोग आए थे। और उसके बाद यहाँ पे संत कोलंबा कॉलेज का यहाँ पे ये स्थापना करवाते हैं अठारह सौ निन्यानवे में, और जिसके प्रथम आचार्य जो थे वो रे जे एच मरे करके एक व्यक्ति थे जो कि इनको यहाँ पे प्रथम प्राचार्य का यहाँ पे दर्जा दिया गया था। इसी विद्यालय को या एक तरह से कहें महाविद्यालय को डिग्री का मान्यता जो है वो उन्नीस सौ चार में प्राप्त होता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये दिया गया है, जो कि अगला प्रश्न में आपको देखने को मिलेगा। झारखंड का प्रथम डिग्री कॉलेज कौन है? Sant Xavier college, Goschner college, Sant Columba college और राजा मेदिनी राय कॉलेज। तो ये जो है संत कोलंबा कॉलेज है जो कि डिग्री का मान्यता या स्नातक मान्यता जो है यहाँ पे दिया गया था उन्नीस सौ चार ईस्वी में। चलिए अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं निम्नलिखित में किस मिशन ने सात जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को रांची में संत जेवियर कॉलेज की स्थापना की। तो हम लोग जैसा कि जानते हैं सबसे पहले जीएल मिशन आता है, फिर अठारह जीएल मिशन जो आएगा एटीन फिफ्टी फाइव में आता है। उसके बाद ये जो है एसपीजी मिशन में और जीएल मिशन जो है, जीएल मिशन से एसपीजी मिशन यहाँ पे आपका टूट जाता है जो कि 1869 में टूटता है। और इस तरह से जो आपका डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन जो आता है वो 1892 में आता है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो किस मिशन जो है के द्वारा 7 जुलाई 1944 को रांची में संत जेवियर कॉलेज की स्थापना की गई। तो इस तरह से यहाँ पे चार ऑप्शन देख लीजिए, Dublin university, Gossner mission, Roman Catholic mission और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इसका जो चार ऑप्शन में इसका सबसे पहला ऑप्शन जो है वो है आपका डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन, और दूसरा ऑप्शन है गोस्सनर मिशन, और तीसरा है रोमन कैथोलिक मिशन, और यह इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, संत जेवियर कॉलेज रांची में स्नातक स्तर की पढ़ाई की शुरुआत कब हुई? तो आपको बताना है स्नातक स्तर का पढ़ाई जो है जेवियर कॉलेज में कब से प्रारंभ किया गया। तो इसका चार ऑप्शन हम लोग देखते हैं कहाँ कब कब दिया गया है। 1944 में है, 1948 में, 1952 में और 1965 में। तो ये जो है आपका यहाँ पे देखिएगा तो 1948 है। आपको पता होगा जैसे कि अभी आपको बताया गया रोमन कैथोलिक मिशन, इन्हीं के द्वारा आपका जेवियर कॉलेज का स्थापना करवाया जाता है। और जेवियर कॉलेज का स्थापना करने के बाद जो होता है इसको बाद में स्नातक का एक तरह से या डिग्री स्तर का मान्यता मिलता है। तो कहीं कहीं आपको हो सकता है इसका स्थापना डेट भी पूछा जाए। तो देखिए आपको 7 जुलाई 1944 में देखने को डेट मिलता है, कहीं कहीं पे ये डेट जो है कहीं कहीं पे 3 जुलाई भी देखने को मिलता है। तो आप जो है इसको देख लीजिएगा कि 3 जुलाई होना चाहिए कि 7 जुलाई, जो भी ऑथेंटिक आपको मिलता है, जो उसका ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आप एक बार और जाके वेरीफाई कर लीजिएगा और इसको याद करने का प्रयास कीजिएगा। लेकिन 3 जुलाई और ही ज़्यादा यहाँ पे हमको लगता है कि 3 जुलाई ज़्यादा यहाँ पे एक तरह से कहिए इंपॉर्टेंट डेट है, उसी को आप याद रखिएगा। 7 जुलाई हो सकता है, हमको लगता है ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। क्वेश्चन नंबर 90 देखते हैं, झारखंड का एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? कतरास में, मनातू में जो कि कांके में पड़ता है, बरही में, जमशेदपुर में। इसका सही आंसर हो जाएगा मनातू। अब इकोनॉमिक सर्वे से भी कुछ क्वेश्चन यहाँ पे हम इंक्लूड किए गए किए हैं और उनमें से कुछ एक प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। दो तीन प्रश्न ज़्यादा तो नहीं है, दो तीन प्रश्न जो है वो इकोनॉमिक सर्वे है, तो इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार आप बनाने का प्रयास कीजिए। तो पहला सवाल है, वर्तमान में झारखंड में डीम्ड टू बी विश्वविद्यालय कितने हैं? तो इस तरह से आपको ये इकोनॉमिक सर्वे में ये दिया हुआ है, एक है, दो है, तीन है और चार है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक। इकोनॉमिक सर्वे में से पहले भी कई सारे किताबें हैं, बल्कि लगभग सभी किताबें में जहां पे भी शैक्षणिक संस्थान है उसमें डीम्ड टू विश्वविद्यालय के बारे में दिया गया है और उम्मीद करते हैं इसके बारे में आप जानते होंगे। इसको यूनिवर्सिटी का एक तरह से कहिए यूनिवर्सिटी का जो भी पावर है वो सारा पावर इनको मिलता है, लेकिन इसके अंडर में कोई कॉलेज नहीं होते हैं। तो इस तरह से डीम्ड टू यूनिवर्सिटी ये जो है वो मात्र एक है झारखंड में। झारखंड में कितने निजी विश्वविद्यालय हैं? तो आपको बताना है प्राइवेट कॉलेज की संख्या, जो कि इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार ही हम यहाँ पे पूछ रहे हैं, और जवाब आपको इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार ही बताना है। बारह है, सोलह है, पांच है और एक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सोलह। निम्नलिखित में कौन सा डीम्ड टू विश्वविद्यालय है? तो जैसा कि आपको बताया कि झारखंड में मात्र एक डीम्ड टू विश्वविद्यालय है, तो वो कौन सा डीम्ड टू विश्वविद्यालय है? तो देखिए यहाँ पे पूछा गया है, ऑप्शन दिया गया है Indian School of Mines, Birla Institute of Technology यानी बीआईटी और हिंदी विद्यापीठ उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी नहीं होगा, बल्कि ऑप्शन बी यानी कि बीआईटी होगा।
Birla institute of technology. Indian school of mines कहाँ अवस्थित है? झारखंड में, जमशेदपुर में, धनबाद में और बोकारो में। तो ये तो बहुत फेमस है, आईआईटी का भी इसको दर्जा मिल गया है, जिसको आईएसएम के नाम से पहले हम लोग जानते थे, इसको इंडियन स्कूल ऑफ माइंस के नाम से जानते थे, अब ये आईआईटी का इनको दर्जा दिया गया है। 1955 में स्थापित बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? मेसरा में, आदित्यपुर में, चास में और सिंदरी में। तो इस तरह से बीआईटी अगर नाम ही लेते हैं तो बीआईटी मिश्रा, मतलब मिश्रा वर्ड तो आ ही जाता है। तो इस तरह से इसका आंसर सभी को पता होगा, बीआईटी मिश्रा, यानी कि मिश्रा जगह का नाम है जो कि रांची में पड़ता है। हिंदी विद्यापीठ कहाँ अवस्थित है? रांची, पलामू, चाईबासा और देवघर। तो हम सभी जानते हैं कि हिंदी विद्यापीठ हिंदी को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पे इनका निर्माण करवाया गया था और ये जो है आपका देवघर में है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं अगला प्रश्न, Indian school of mines ISM की स्थापना कब हुई थी? तो ये जो है हम लोग का आज़ादी से पहले ये स्थापना हो चुका था और ये यहाँ के जो भी माइंस थे उसको सही तरीके से यहाँ माइनिंग किया जाए और कम से कम यहाँ लोगों का नुकसान हो, इसको देखने के लिए एक तरह से शिक्षा देने का यहाँ पे प्रयास किया गया था और उसी के तर्ज पे यहाँ पे ये कॉलेज या एक तरह से कहिए ये संस्थान को खोला गया था। तो 5 जून 1905, 9 दिसंबर 1926, 15 अक्टूबर 1951 और 15 नवंबर 1972। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 9 दिसंबर 1926 को इंडियन स्कूल ऑफ माइंस का स्थापना किया गया था। इसका डिमांड जो है बहुत पहले से ही कांग्रेस के द्वारा किया जा रहा था कि लंदन में जैसे वहाँ लंदन स्कूल ऑफ माइंस है जिसमें खनन से संबंधित शिक्षा दी जाती है, उसी तरह से यहाँ पे भी एक विश्वविद्यालय या एक संस्थान होना चाहिए जो कि यहाँ के लोगों को यहाँ पे ट्रेनिंग दे और यहाँ कम से कम जीवन की क्षति हो या आपका ज़्यादा से ज़्यादा इफिशियंसी तरीके से यहाँ पे खनन किया जा सके। चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 98, इनमें से कौन सा विश्वविद्यालय एक डिम विश्वविद्यालय है? फिर से रिपीटेड है, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे बीआईटी मिश्रा जो है वो आंसर आपको बताया गया था, उम्मीद करते हैं ये आपको याद होगा। क्वेश्चन नंबर 99 देखते हैं, झारखंड में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? रांची विश्वविद्यालय, विनोबा भावे विश्वविद्यालय, सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय और कोल्हान विश्वविद्यालय। तो यहाँ पे चार ऑप्शन में अगर हम देखें तो रांची विश्वविद्यालय जो है वो सबसे पहले यहाँ पे इसका निर्माण हुआ था। तो इस तरह से ऑप्शन ए जो हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। तो पटना यूनिवर्सिटी से यहाँ पे रांची विश्वविद्यालय अलग होता है और ये जो है आपका JPSC में भी क्वेश्चन आपका देखने को मिला था। तो इस तरह से 12 जुलाई 1960 को यहाँ पे ये रांची यूनिवर्सिटी का आपका स्थापना होता है। ये चीज आपको याद रखना है, हो सकता है डेट भी आपको आगे आने वाले प्रश्नों में देखने को मिल जाएगा। रांची विश्वविद्यालय की स्थापना विश्वविद्यालय सॉरी बिहार विश्वविद्यालय से अलग करके यहाँ कब की गई थी? सॉरी यहाँ पे पटना यूनिवर्सिटी हम बोल दिए, ये जो है आपका पटना यूनिवर्सिटी से ही यहाँ पे एक तरह से कहिए बिहार यूनिवर्सिटी अलग होता है, यूनिवर्सिटी ऑफ बिहार होता है, उसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ बिहार से अलग होके यहाँ पे आपका रांची कॉलेज का निर्माण होगा। यानी कि पटना यूनिवर्सिटी से पहले टूटता है 1952 में, 1952 में बनता है बिहार यूनिवर्सिटी और फिर बिहार यूनिवर्सिटी से बिहार यूनिवर्सिटी आपका मुजफ्फरपुर, बिहार फिर रांची यूनिवर्सिटी और भागलपुर यूनिवर्सिटी, भागलपुर 1960 में तीन तीन यूनिवर्सिटी आपको देखने को मिलेंगे जो कि 1960 में यहाँ पे टूटे थे। तो याद रखिएगा ये JPSC में भी आया था कि रांची विश्वविद्यालय किसके किस यूनिवर्सिटी से टूट के बनी थी, तो बिहार यूनिवर्सिटी से टूट के बनी थी। और बिहार यूनिवर्सिटी पटना यूनिवर्सिटी से कब अलग हुआ था, तो 1952 में, ये डेट भी आपको याद रखना है। तो चलिए रांची विश्वविद्यालय की स्थापना बिहार विश्वविद्यालय से अलग होकर कब किया गया था, तो 12 जुलाई 1960 अभी आपको बताया गया। रांची विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है, रांची के नाम से भी जानते हैं कि ये जो है वो रांची में अवस्थित है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 100 यहाँ पे 2 आ गए हैं। विनोबा भावे विश्वविद्यालय की स्थापना कब किया गया था, तो ये 1972 है, 1982 है, 1992 है और 2002 है। तो 1992 में विनोबा भावे विश्वविद्यालय का स्थापना किया गया। विनोबा भावे विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना रांची विश्वविद्यालय से अलग होकर हुई थी, कहाँ अवस्थित है, तो आपको बताना है कि विनोबा भावे जो है वो कहाँ पे अवस्थित है, धनबाद में है, गिरिडीह में है, बोकारो में, हजारीबाग में। तो बहुत फेमस कॉलेज है, हजारीबाग में ये स्थित है। सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? अब एक्चुअली इसका नाम सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय हो चुका है, लेकिन ठीक है, इसका स्थापना कब हुआ है वो चीज आपको पूछा जा रहा है। तो 1982 में, 1992 में, 1996 में, 1999 में हुआ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1992 में हुआ। सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? तो जैसे कि आपको पूछा गया यहाँ पे विनोबा भावे कहाँ है, हजारीबाग में। रांची कॉलेज कहाँ है, रांची में। तो सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय कहाँ पे आपको पूछा जा रहा है, सिद्धू कान्हू से मिलता जुलता जगह आप ढूंढिए और थोड़ा सा यहाँ बताने का प्रयास कीजिए। दुमका में, गोड्डा में, साहिबगंज में और राजमहल में। तो इस तरह से इसका सही आंसर हो जाएगा दुमका। दुमका में सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय देखने को आपको मिलेगा। झारखंड की दो नवसृजित महाविद्यालय कौन है? तो कोल्हान और कोल्हान में नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय जो है यहाँ पे नवसृजित विश्वविद्यालय है, यानी कि ये अभी हाल फिलहाल में ही इनका निर्माण हुआ है। अब हम देखते हैं दूसरा सवाल जो कि नीलांबर पीताम्बर से ही संबंधित है। और नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो अभी हम लोग बोले रिसेंटली ये कॉलेज बना है या यूनिवर्सिटी बना है, तो ये जो है वो कब बना है ये पूछा गया है 2006 में, 2007 में, 2008 में और 2009 में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2009। नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? मेदिनीनगर। तो आप देखिएगा नीलांबर पीताम्बर कहाँ से संबंधित है, अठारह सौ सत्तावन में अगर आप क्रांति पढ़ेंगे तो आपको जरूर आइडिया होगा कि पलामू में जो विद्रोह कर रहे थे वो नीलांबर और पीताम्बर कर रहे थे। तो इसीलिए नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा, मेदिनीनगर पलामू में। कोल्हान विश्वविद्यालय किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो 2000 में, 2006 में, 2008 में, 2009 में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2009। कोल्हान विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? जमशेदपुर, चाईबासा, चक्रधरपुर और घाटशिला। तो कोल्हान देखिए में तीन जिले आ जाते हैं। कोल्हान प्रमंडल में अगर आप देखिएगा तीन प्रमंडल आ जाते हैं। तो यहाँ पे उसका जो मुख्यालय है चाईबासा, वहीं पे ये विश्वविद्यालय आपको देखने को मिलेगा। सिंहभूम में किस नए विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? वनांचल, कोयलांचल और कोल्हान और नीलांबर और पीताम्बर। तो आपको बताना है सिंहभूम में जो है वो किस नए विश्वविद्यालय का गठन किया गया है? तो यहाँ पे सिंहभूम जिला में जो है पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम जो है और सरायकेला खरसावां वो कोल्हान प्रमंडल में मिलता है, तो कोल्हान के बारे में ये पूछ रहा है। JHARKHAND का एकमात्र कृषि विश्वविद्यालय बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? ये देखिए PGT का अभी हाल फिलहाल में अगर आप क्वेश्चन देखे होंगे, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देख रहे होंगे, और PGT का जो कि 2023 में यहाँ पे हुआ था अगस्त और सितंबर में, वहां पे ये सवाल आया हुआ था और इसका सही आंसर था 1981। तो इस तरह से आपको जो भी क्वेश्चन है उसको एक बार बना लेना है। आपको 1685 प्रश्न यहाँ पे बनवाया जा रहा है और वहीं पे से आप देखिएगा लगभग अगर 40 प्रश्न अगर आपको CGL में है तो आपको 25 से 30 प्रश्न तो आपको देखिएगा पहले से पढ़ा हुआ ही कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगा, थोड़ा बहुत घुमा फिरा के वो प्रश्न है। बाकी के 10 से 15 प्रश्न ऐसे होंगे जो कि आपको वहीं पे बैठ के सॉल्व करना होगा, जिसमें उम्मीद करते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा पढ़े हुए रहेंगे, नोट्स पढ़े हुए रहेंगे, रिविजन किए हुए रहेंगे, एमसीक्यू बनाए हुए रहेंगे, तो उम्मीद करते हैं कम से कम पैंतीस सवाल तक आप जरूर बहुत आसानी से बना सकते हैं। हाँ, 35 के बाद 40 तक जाना यानी 36 बनाना, 36 या 37 या 38, 39, 40 सवाल सॉल्व करना ये थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाता है और बहुत रेयर लोग ही 35 प्लस सवाल को बना पाते हैं। तो आपको कम से कम उम्मीद कर इतना लेके चलना है कि लगभग 35 प्रश्न तो हमको बनाना ही है। और इसी तरह से दूसरे सेक्शन में भी लगभग आप 70 टू 80 परसेंट, एटी फाइव परसेंट तक का सवाल को सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, आप आराम से कटअप क्लियर कर जाइएगा। चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 113 जो कि संबंधित है बिरसा कृषि विश्वविद्यालय से। ये पूछा गया है ये कहाँ पे स्थित है? रांची में, हजारीबाग में, दुमका में और पलामू में। तो हम जानते हैं बिरसा कृषि विश्वविद्यालय जो है कांके के में है और ये रांची में पड़ता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की शिक्षा के लिए JHARKHAND में कितने सरकारी अभियांत्रिक यानी कि इंजीनियरिंग महाविद्यालय हैं? और ये भी इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार ही आपको जवाब देना है कि ये जो है आपका इंजीनियरिंग महाविद्यालय या इंजीनियरिंग कॉलेज जो है उनकी संख्या आपको बताना है। 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 3। Birsa Birsa institute of technology कहाँ है? देखिए एक बिड़ला था तो बिड़ला वाला नहीं यहाँ पूछा गया है, ये बिरसा वाला पूछा गया है, तो बीआईटी इसका भी नाम आता है। तो ये जो है बीआईटी मिश्रा वाला नहीं है, ये बीआईटी सिंदरी वाला है जो कि धनबाद में पड़ता है। तो थोड़ा थोड़ा अंतर है, एक बिड़ला है और एक बिरसा है, दोनों में अंतर है, ये चीज को आप ध्यान में रखिएगा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जिसको एनआईटी के नाम से हम लोग जानते हैं वो कहाँ पे अवस्थित है? बोकारो, जमशेदपुर, रांची और धनबाद। तो इसको कौन नहीं जानता है, एनआईटी बहुत फेमस है, जमशेदपुर में स्थित है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जमशेदपुर। JHARKHAND में सर्वप्रथम किस चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना की गई थी? तो आपको बताना है JHARKHAND में कौन सा चिकित्सा महाविद्यालय है जिसका स्थापना सबसे पहले किया गया था। तो राजेंद्र चिकित्सा विद्या महाविद्यालय जिसको रिम्स के नाम से भी हम लोग जानते हैं उसका स्थापना सबसे पहले किया गया था। राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 48 में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ अंठावन में और उन्नीस सौ साठ में। तो आपको यहाँ पे बताना है कि चार ऑप्शन में कौन ऑप्शन जो होगा वो सही होगा। तो इस तरह से इसका सही आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, यानी कि 1960 यहाँ पे इसका सही क्वेश्चन हो जाएगा, यहाँ पे ये दिया गया है। तो इस तरह से हम लोग जो है 118 प्रश्न बना चुके हैं। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 119, राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय यानी रिम्स जो है वो कहाँ अवस्थित है? धनबाद में, हजारीबाग में, रांची में, जमशेदपुर में। तो ये जो है वो रांची में अवस्थित है। निम्नलिखित में किस चिकित्सा महाविद्यालय का नाम परिवर्तित करके राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान कर दिया गया है? एमजीएम चिकित्सा महाविद्यालय, पाटलिपुत्र चिकित्सा महाविद्यालय, राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय। तो यहाँ पे तो यहाँ से ही पता चल जा रहा है, तो इसलिए इसका आंसर जो होगा वो सी होगा। महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज यानी एमजीएम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी, ये आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है। उम्मीद करते हैं इसका आंसर आप दे पाइएगा। 1955 है, 1961 है, 1974 है और उन्नीस सौ इक्यानवे है। तो आपका रिम्स के एक साल बाद आपका एमजीएम कॉलेज जो कि जमशेदपुर में है वो जो है आपका स्थापना किया गया था। और यही चीज आपका 122 में पूछा गया है कि एमजीएम कॉलेज यानी महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज कहाँ अवस्थित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि जमशेदपुर। पाटलिपुत्र चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ अवस्थित है, तो पाटलिपुत्र आपको यहाँ पे बताना है कि कहाँ, सॉरी ये इसके स्थापना बताना है कि इसका स्थापना कब हुआ है। तो एमजीएम कॉलेज के ठीक 10 साल बाद यानी 1971 में इसका स्थापना हुआ है। पाटलिपुत्र चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ अवस्थित है, ये चीज आपको पूछा जा रहा है। रांची में है, जमशेदपुर में है, धनबाद में है, गिरिडीह में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका धनबाद। केंद्रीय मनोचिकित्सक संस्थान की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इकसठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 1918। आगे देखते हैं केंद्रीय मनोचिकित्सक संस्थान कहाँ अवस्थित है? रांची, गुमला, लोहरदगा, बोकारो। तो ये जो है वो रांची में स्थित है। रांची स्थित रांची तंत्रिका मनोचिकित्सक एवं संबंध विज्ञान संस्थान की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ तिरसठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1925। चलिए अब 127 प्रश्न हम लोग यहाँ पे बना चुके हैं। अब बाकी प्रश्नों को भी जल्दी जल्दी हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं और 160 प्रश्न को हम लोग यहाँ आज एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे और इस तरह से हम लोगों का कल्चर का जो चैप्टर वाइज था वो समाप्त हो जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में देखेंगे और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बहुत कम है, 135 ही है। चलिए, JHARKHAND में वेटरनरी महाविद्यालय एवं Ranchi college of veterinary and animal husbandry कहाँ अवस्थित है? बोकारो, पलामू, दुमका और रांची। तो इसका सही आंसर हो जाएगा Ranchi. Xavier labour research institute XLRI जिसकी स्थापना सोसाइटी ऑफ जीसस के द्वारा की गई थी, कहाँ अवस्थित है? जमशेदपुर, धनबाद, रांची और बोकारो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जमशेदपुर। अगला प्रश्न है Xavier institute of technology of social service XISS जिसकी स्थापना 1955 में फादर माइकल विंडे ने की थी, कहाँ अवस्थित है? तो आपको बताना है एक्साइसेस जो है वो कहाँ पे अवस्थित है। और उम्मीद करते हैं आप में से अधिकांश को पता होगा कि जमशेदपुर, रांची, पलामू और दुमका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका रांची। बिरला प्रौद्योगिकी संस्थान एवं प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो ये जो है आपका दुमका में है, गोड्डा में है, धनबाद में है, रांची में है। तो ये जो है रांची में। भारतीय लौह अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? रांची, लोहरदगा, सॉरी लातेहार, साहेबगंज और गोड्डा। तो ये नामकुम है और नामकुम जो है रांची में पड़ता है। केंद्रीय ईंधन शोध संस्थान जो कि प्रमुख शोध संस्थान में से एक है की स्थापना वर्ष 1955 में किस स्थान में किया गया था? हजारीबाग में, रांची में, धनबाद में, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है आपका धनबाद है, केंद्रीय ईंधन शोध संस्थान, ये चीज आपको याद रखना है, धनबाद में है। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान, खनन से संबंधित यहाँ पे अनुसंधान संस्थान है, इसका स्थापना कहाँ पे किया गया है ये पूछा गया है। गिरिडीह, बोकारो, धनबाद, जमशेदपुर और धनबाद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा धनबाद। राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला कहाँ अवस्थित है? चक्रधरपुर, जमशेदपुर, चाईबासा और सिमडेगा। इसका सही आंसर हो जाएगा जमशेदपुर। केंद्रीय तसर अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ अवस्थित है? गढ़वा, बोकारो, जामताड़ा और रांची। इसका सही आंसर हो जाएगा Ranchi. Research and development centre for iron and steel कहाँ अवस्थित है? देखिए इस तरह के प्रश्न आपको भले बहुत ज्यादा फैक्चुअल लग रहे होंगे, लेकिन फिर भी आपको mind map के थ्रू जो बताया गया था बीच बीच में हिस्ट्री में, उसी तरह से ज्योग्राफी का भी हम लोग थोड़ा बहुत बताया थे, ऐसे ही आप बाकी सब्जेक्ट के भी बना सकते हैं और इस तरह को जो डाटा है उसको याद रख सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। अगर समय मिलेगा तो इसका भी mind map जो है हम उपलब्ध करवाने का प्रयास करते हैं। मृदा सूर्य अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? चतरा, हजारीबाग, रामगढ़ और खूंटी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मृदा जो है वो शोध संस्थान जो है आपका हजारीबाग में यहाँ पे देखने को मिलेगा। झारखंड में वर्षा आधारित चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? दुमका, रांची, हजारीबाग और चतरा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका हजारीबाग। क्वेश्चन नंबर 140 देखते हैं। कृषि पर्यटन केंद्र भूमि संरक्षण अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो क्वेश्चन नंबर 140 का ऑप्शन चार ऑप्शन है, रामगढ़ है, लातेहार है, गिरिडीह है, हजारीबाग है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हजारीबाग। कुष्ठ रोग अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? रांची में, खूंटी में, गुमला में और सिमडेगा में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। जनजातीय शोध अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? गुमला, रांची, जमशेदपुर और चाईबासा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। रांची स्थित ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बारह, अड़तालीस, तिरपन, इकहत्तर। तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ तिरपन। अगला प्रश्न है उन्नीस सौ बावन में स्थापित श्री कृष्ण लोक प्रशासन, जिसमें JPSC से अगर आप पास कीजिएगा तो यहीं पे आपको ट्रेनिंग मिलेगा। संस्थान कहाँ पर स्थित है? रांची में स्थित है। ऑप्शन ए ही इसका सही आंसर है। हजारीबाग स्थित पुलिस प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना कब हुई थी? अगर 2017 बैच में जो भी दरोगा बने थे उसका यहाँ पे ट्रेनिंग चला था, तो ये कब बना था ये पूछा गया है। अठारह सौ बयासी में, उन्नीस सौ बारह में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ इक्यासी में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बारह। सीमा सुरक्षा बल प्रशिक्षण केंद्र स्कूल कहाँ पे अवस्थित है? तो यहाँ पे नामकुम, आदित्यपुर, चाईबासा और मेरू। यहाँ पे तो मेरू जो कि हजारीबाग में है वहीं पे सीमा सुरक्षा बल प्रशिक्षण केंद्र अवस्थित है। हजारीबाग स्थित सीमा सुरक्षा बल प्रशिक्षण केंद्र एवं स्कूल की स्थापना कब हुई थी? मतलब ये जो हजारीबाग जो मेरू में स्थित है इसका स्थापना कब हुआ था, ये चीज आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है।
चार डेट आपको देखने को मिल रहा है, 1950, 60, 66 और 88। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1966। गुरुकुल शिक्षा पद्धति पर आधारित नेतरहाट आवासीय विद्यालय जिसकी स्थापना चार्ल्स नेपेरियर ने की थी, झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो अगर आप नेतरहाट गए होंगे तो वहां पे आप ये स्कूल को जरूर देखे होंगे। नेतरहाट का आ, सबसे फेमस स्कूल ये माना जाता है और ये जो है आ, लातेहार में जिला में पड़ता है, क्योंकि नेतरहाट खुद जो है वो लातेहार जिला में पड़ता है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन अब कुछ बच गया, लगभग 12 प्रश्न है बचे हुए हैं, उसको सॉल्व करते हैं और इस तरह से हम लोगों का ये जो आज का टेस्ट है, टेस्ट नंबर 9, वो समाप्त हो जाएगा। नेतरहाट आवासीय विद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो इसका स्थापना 10 दिसंबर 1951 में, 26 सितंबर 1972 में, 15 नवंबर 1954 में या 14 अप्रैल 1919 में हुआ था। तो इसका सही जवाब होगा 15 नवंबर 1954। हजारीबाग में अवस्थित इंदिरा गांधी आवासीय विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी। इसका सही आंसर ऑप्शन ए ही है। सैनिक स्कूल जिसकी स्थापना रक्षा सेवा के लिए शारीरिक और मानसिक स्तर पर छात्र तैयार करने के लिए उद्देश्य से की गई थी, कहाँ पे अवस्थित है? कांके, रांची, चास, बोकारो, मेरू, हजारीबाग और तिलैया कोडरमा। तो हम सभी जानते हैं बहुत फेमस है सैनिक स्कूल तिलैया का कोडरमा में। तिलैया स्थित सैनिक स्कूल की स्थापना कब हुई थी? तो 1963 इसका सही आंसर है। कॉलेज ऑफ फॉरेस्ट्री कहाँ पे अवस्थित है? धनबाद, चतरा, पलामू और रांची। तो कॉलेज ऑफ फॉरेस्ट्री जो है वो रांची में देखने को मिलेगा। एसपीजी ब्लाइंड स्कूल का कहाँ अवस्थित है? तो एसपीजी ब्लाइंड स्कूल जो है जामताड़ा में, सरायकेला खरसावां, लातेहार में, रांची में। इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। गुरुकुल महाविद्यालय कहाँ अवस्थित है? दुमका, साहिबगंज, देवघर और रांची। तो गुरुकुल महाविद्यालय जो है वो देवघर में। इकोनॉमिक सर्वे से एक और प्रश्न देखने को मिल रहा है, झारखंड में कितने राजकीय यानी सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थान है? 11 है, 12 है, 17 है और 19 है। तो इसका ऑप्शन सी 17 है। तो इकोनॉमिक सर्वे वाला ये डाटा है, इसको याद रखने का प्रयास कीजिएगा। निम्नलिखित में किसे आईआईटी का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो आपको जब इंडियन स्कूल ऑफ माइंस जिसका स्थापना उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था वो बताया गया था, वो जो है आईआईटी का दर्जा इसको मिल चुका है। तो इस तरह से ये जो है आपका ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। सॉरी उन्नीस सौ उनतीस नहीं है, उन्नीस सौ छब्बीस है। मेटल कास्टिंग और फॉर्मिंग टेक्नोलॉजी में शिक्षण, प्रशिक्षण, शोध और विकास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे National Institute of Foundry and Forge Technology Ranchi की स्थापना कब हुई थी, ये पूछा जा रहा है। 1966 इसका सही आंसर ऑप्शन ए ही है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे अवस्थित है? जलगोड़ा में ये अवस्थित है। विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय धनबाद की स्थापना की अधिसूचना वो किस वर्ष जारी की गई? 2014, 16, 17 और 19। तो ये 2017 में यहाँ पे आ, किया गया है। देखिए नए कॉलेज जो भी आपको बनेंगे उसको आपको ध्यान में रखना है। न्यूज़पेपर का कटिंग आप थोड़ा बहुत देखते रहिए कि कौन कौन सा यहाँ पे कॉलेज यहाँ पे बना है। तो देखिए यहाँ पे अब कुछ कुछ कॉलेज को है यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है, जो कि पेपर कटिंग का भी मौका मिलेगा तो हम बताएंगे। यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलने वाला है। ये दैनिक भास्कर का चार तारीख का, चार अक्टूबर चार दस दो हज़ार तेईस का अगर आप पेपर देखे होंगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रामगढ़ कॉलेज रामगढ़ जो है, जिसका 1963 में यहाँ पे स्थापना किया गया था, उसको यहाँ पे आपका यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलने वाला है। उम्मीद है जब मिल जाएगा तो फिर से एक बार ये पता चलेगा। फिर गिरिडीह कॉलेज गिरिडीह जो है, यानी कि गिरिडीह का जो कॉलेज है उसको यहाँ पे यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलने वाला है। इसका स्थापना भी पेपर में अगर देखेंगे तो उन्नीस सौ पचपन दिया होगा। तो ये कॉलेज जो है वो न्यूज में है, तो हो सकता है ये सब कॉलेज के बारे में भी आपको पूछेगा। एक कोऑपरेटिव कॉलेज जमशेदपुर है, उसका स्थापना नाइनटीन फोर्टी नाइन में है। तो इस तरह से जो भी ये न्यूज में होगा तो एक दिन हम दो चार मिनट का एक वीडियो बना के वहाँ पे आपको बता देंगे कि किस कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलने वाला है। और इस तरह से इसको शिक्षण संस्थान के अंतर्गत आप याद रखिएगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।